तो hello guys, demon slayer season 3 के एपिसोड 1 में हम देखते हैं कि जो tanjiro की टीम होती है वो उस फाइट के बाद बहुत ही घायल हो चुकी होती है, क्योंकि सीजन 2 में उन्होंने अपर रैंक 6 से फाइट की होती है। एंड तभी वहाँ पे काकाशी आता है, वो उनकी हालत देख के उनकी ओर भागते हुए जाता है। एंड नेक्स्ट सीन में हमें हासिरा के लीडर्स को दिखाया जाता है, उसकी हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी होती है, लेकिन तभी भी वो खुश होता है क्योंकि 100 साल में पहली बार किसी demon slayer ने अपर रैंक 6 के डीमन को हराया है। और इसी के चलते ही उसे उम्मीद की एक किरण नजर आती है, क्योंकि इस जनरेशन में बहुत ही दम है, क्योंकि वो फाइनली डीमन और muzan का सामना कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट सीन में हम इन्फिनिटी कैसल को देखते हैं, जहाँ पे अकाजा मौजूद होता है और वो सोचता है 100 सालों के बाद मुझे बुलाया है, मतलब किसी अपर रैंक डीमन को मार दिया गया है। उसके बाद वो उस इन्फिनिटी कैसल में कूद जाता है और हमें उस मीटिंग की प्लेस दिखाई जाती है और वहाँ पे अकाजा पहुँच जाता है। तभी हम अपर रैंक डीमन 6 को देखते हैं। वो ये देख के बहुत खुश होता है कि 90 सालों के बाद वो सारे अपर रैंक डीमन यहाँ पे मिल रहे हैं। उसी बीच हमें अपर रैंक डीमन 4 हेंतेंको को दिखाया जाता है, जो काफ़ी डरपोक डीमन होता है। वो कहता है हम 113 साल के बाद यहाँ पे मिल रहे हैं, ये बहुत ही अनलकी नंबर है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था। तभी अकाजा बीवा से पूछता है क्या लॉर्ड muzan यहाँ पे आ चुके हैं? बीवा उसे बताती है नहीं, वो यहाँ पे आने के हैं। उसके बाद वो फिर से पूछता है क्या अपर रैंक डीमन 1 यहाँ पे आ चुका है? बीवा उसे बताने वाली होती है कि तभी वहाँ पे अपर रैंक डीमन 2 डोमा आ जाता है। डोमा अकाजा से बहुत ही अच्छे से बात करता है, लेकिन अकाजा को उसका नेचर ये पसंद नहीं आता और हमें पता चलता है कि अकाजा डोमा से नफरत करता है, जिसकी वजह से अकाजा डोमा का मुंह ही तोड़ देता है। पर वहीं पर अकाजा की इस हरकत के बाद भी डोमा उससे कुछ नहीं कहता है और वो बहुत चिल करके उससे बात कर रहा होता है। तभी बीवा उन्हें बताती है कि अपर रैंक 1 यहाँ पे आ चुका है। तभी हम अपर रैंक डीमन 1 कोकोशिबो को देखते हैं। वो उन सबको बताता है कि लॉर्ड muzan यहाँ पे आ चुके हैं। उसके बाद हम लॉर्ड muzan को देखते हैं जो अपनी लेबोरेटरी में कोई एक्सपेरिमेंट कर रहा होता है और उसे पता होता है कि अपर रैंक डीमन 6 मारा जा चुका है, लेकिन उसको इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन उसने इन सबको इसलिए बुलाया होता है क्योंकि उसे ब्लू स्पाइडर लिली के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए होती है। उसके बारे में वो सारे डीमंस से पूछता है, लेकिन किसी भी डीमंस के पास उस बात का जवाब नहीं होता, जिसको देख के वो अपनी लेबोरेटरी में पूरी तबाही मचा देता है। लेकिन अपर रैंक 5 बहुत ही बड़बड़ कर रहा होता है, जिसको देख के लॉर्ड muzan उसकी मुंडी को काट के अपने हाथों में ला लेते हैं। जिसके बाद वो सबको डराते हुए कहता है मुझे ब्लू स्पाइडर लिली के बारे में जल्दी ही इंफॉर्मेशन तुम सबसे चाहिए। और वो ये काम अपर रैंक 5 और अपर रैंक 4 को देता है कि वो ब्लू स्पाइडर लिली के बारे में उसको इन्फॉर्मेशन ला के दे। और तभी वो वहाँ से चले जाता है। और muzan के जाने के बाद ही डोमा ग्योको से पूछता है, तुम अकाजा को क्या इन्फॉर्मेशन देने वाले थे? ग्योको डोमा को कुछ बता ही रहा होता है कि अकाजा आके डोमा की मुंडी उड़ा देता है। इसी के चलते ही वहाँ पे अपर रैंक 1 आके अकाजा का हाथ ही काट देता है। ये सब देख के हैनतेंगु डर के मारे कोने में जाके बैठ जाता है। तभी अपर रैंक 1 उसे कहता है, अकाजा अगर तुम इन सब के साथ अच्छे से पेश नहीं आ सकते तो तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए, तुम यहाँ पे अपनी मनमानी नहीं कर सकते। और इसी बीच हमें पता चलता है कि अकाजा डोमा से इसलिए जलता है क्योंकि डोमा अकाजा के बहुत ही बाद आया था, लेकिन तभी भी उसने अपर रैंक डीमन 2 की सीट हासिल कर ली है, जिसकी वजह से अकाजा डोमा से जलता है। और ये कहने के बाद ही हमें अपर रैंक 1 का फेस दिखाया जाता है और वो काफ़ी डरावना दिख रहा होता है। और ये कहते ही कोकोशिबू वहाँ से जाने लगता है, लेकिन अकाजा उसे कहता है, मैं तुम्हें एक दिन ज़रूर मारूंगा। कोकोशिबू भी उससे कहता है, आजमा के देख लेना, और वो वहाँ से चले जाता है। और एक एक करके सारे डीमंस भी वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन डोमा वहाँ पे अकेले ले जाता है। तभी सुमो भी उसे उसके घर फेंक देती है। जिसके बाद हमें tanjiro को दिखाया जाता है जो अपने मेहमानों की सेवा कर रहा होता है। तभी tanjiro उनसे उसका नाम पूछता है, पर वो अपना नाम बिना बताए वहाँ से चले जाते हैं। तभी हमें पता चलता है कि tanjiro बस सपना देख रहा था और वो 2 महीनों से कोमा में था। एंड जो गोटो होता है जिसने tanjiro को यहाँ पे लाया था, वो tanjiro के लिए खाना लेके जाता है, पर वो जैसे ही देखता है कि tanjiro होश में है वो बहुत ही खुश हो जाता है और जाके कियो, सुमी और नाओ को बुलाता है। फिर सब tanjiro के पास जमा हो जाते हैं और उसका हालचाल पूछते हैं। उसके बाद tanjiro पूछता है कि बाकी सबकी कंडीशन कैसी है। फिर वो सब बताते हैं कि ज़ेनित्सु को ज़्यादा चोट नहीं आई थी, इसके लिए वो अगले दिन ही रिकवर हो गया था और उसको मिशन के लिए भी भेज दिया गया था। और साउंड हाशिरा वहाँ से अपनी वाइफ के साथ चले गया था, जिसको सुनने के बाद tanjiro पूछता है कि इनोस्के का क्या हुआ। सब उससे बताते हैं कि इनोस्के की कंडीशन बहुत ही खराब हो गई थी क्योंकि उसके शरीर में पूरा जहर भर गया था, पर उसके बाद भी जैसे तैसे वो सरवाइव कर गया। उनकी ये बात सुन के tanjiro उससे पूछता है, अगर ऐसी बात है तो छत पे कौन लटका है। सभी लोग जब ऊपर देखते हैं तो वहाँ पे इनोस्के लटका होता है और वो सब देख के हैरान हो जाते हैं। एंड इनोस्के भी नीचे आके बातें करने लगता है, पर वो कुछ बातों के बीच में सबसे झगड़ा करने लगता है। तभी वो देखते हैं कि tanjiro सो चुका है। फिर अगले दिन tanjiro भी पूरी तरह ठीक हो चुका होता है और इनोस्के भी अपने अगले मिशन के लिए निकल जाता है। जो जेनित्सु होता है वो अपने मिशन से डर के भाग रहा होता है, पर उसे लोग जाने नहीं दे रहे होते हैं। और फिर tanjiro धीरे धीरे रिकवरी कर रहा होता है और वो उनसे पूछता है क्या मेरी स्वॉर्ड आ चुकी है? वो उसे बताते हैं तुम्हारा जो स्वॉर्ड स्मिथ है वो तुमसे बहुत ही नाराज़ है क्योंकि तुमने फिर से उनकी तलवार तोड़ दी, और अगर तुम्हें स्वॉर्ड चाहिए तो तुम्हें स्वॉर्ड स्मिथ विलेज जाना पड़ेगा। उनकी ये बात सुनते ही tanjiro अगले दिन स्वॉर्ड स्मिथ विलेज के लिए निकल जाता है, लेकिन वहाँ पे जाने के पहले ही tanjiro के नाक और आँख को बंद कर दी जाती है क्योंकि किसी को नहीं पता होता कि स्वॉर्ड स्मिथ विलेज कहाँ पे है। क्योंकि डीमंस को पता चल गया कि उनको मारने वाले स्वॉर्ड कहाँ बनाई जाती है तो वहाँ पे तबाही मचा देंगे। फिर वो काको से tanjiro को अपने पेट पे उठा के वहाँ से निकल जाता है और हमें पता चलता है कि किसी भी काकोसी को पता नहीं होता है कि स्वॉर्ड स्मिथ विलेज कहाँ पे है। और हर बार tanjiro को एक एक काकोसी बदल के अपने साथ लेके जाता है और थोड़ी देर बाद वो फाइनली उस स्वॉर्ड विलेज में पहुंच जाते हैं। और उसी बीच हमें उस विलेज में लव हासिरा सूरी को दिखाया जाता है जो कि हॉट स्प्रिंग में हॉट बाथ ले रही होती है और उसे अपने tanjiro की आवाज़ सुनाई दे गई होती है। जिसके बाद tanjiro उस विलेज के चीफ ताजियो से मिलता है और tanjiro ने कहता है कि इसमें होतारो की कोई भी गलती नहीं है क्योंकि मैं स्वॉर्ड को इस तरह यूज़ करता हूँ कि वो बार बार टूट जाती है। लेकिन वो चीफ उसे कहता है कि इसमें तुम्हारी कुछ भी गलती नहीं है, इसमें गलती होतारो की है क्योंकि उसने ही डेसी वोल्टी स्वॉर्ड बनाई थी जो बार बार टूट जाती है। अगर हमें होतारो मिलेगा तो हम उसकी अच्छी तरह खबर लेंगे, साथ ही साथ अगर वो तुम्हारे स्वॉर्ड नहीं बनाएंगे तो हम दूसरे आदमी को ये काम दे देंगे। उन सब से बातें करने के बाद tanjiro वहाँ से निकल जाता है। वो वहाँ पे थोड़ा सा घूम रहा होता है, तभी वो देखता है कि वहाँ पे एक भट्टी है जहाँ पे तलवारें बनाई जा रही है और वहीं पे उसकी नेचरिंग स्वॉर्ड भी बनाई गई थी। ये देख के tanjiro उन सब का शुक्रगुजार होता है क्योंकि वो इतनी भट्टी में तप के उनके लिए स्वॉर्ड्स बनाते हैं। उसके बाद tanjiro हॉट स्प्रिंग में नहाने के लिए जाने वाला होता है, तभी वो देखता है कि मित्सुरी उससे मिलने के लिए आ रही होती है और वो बहुत तेज़ी से भाग रही होती है जिससे उनके संतरे भी हिल रहे होते हैं। जैसे वो नीचे आती है tanjiro अपने हाथों से उनके संतरे को कवर अप कर लेता है एंड मित्सुरी उसको यहाँ पे देख के बहुत ही खुश हो रही होती है। मित्सुरी उसे बताती है वहाँ पे मुझे एक जन ने इग्नोर किया। tanjiro जब वहाँ पे जाके देखता है तो वहाँ पे गेनिया मौजूद होता है। वो यही है जिसने tanjiro के साथ demon slayer का टेस्ट पास किया था। इसलिए tanjiro उस बंदे से दोस्ती करने के बारे में सोचता है और वो वहाँ पे नंगा ही कूद जाता है। tanjiro से कहता है मैं tanjiro हूँ, क्या तुम वाइंड हासिरा के कुछ लगते हो? लेकिन वो बंदा गुस्से में आके tanjiro की मुंडी उसी तालाब में डुबाने लगता है। एंड नेक्स्ट सीन में tanjiro मित्सुरी के साथ डिनर कर रहा होता है और उसी बीच वो मित्सुरी से पूछता है कि वो एक demon slayer क्यों बनी। जिसके बाद मित्सुरी उसे बताने लगती है मैंने demon slayer इसलिए ज्वाइन किया क्योंकि मुझे एक जेंटलमैन चाहिए था जो बहुत ही ताकतवर हो और मेरी बहुत केयर करे, क्योंकि मैंने सुना था हासिरा बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, इसलिए मैंने बहुत मेहनत की और मैं भी हासिरा बन गई। और ये बात सुनने के बाद तो tanjiro के होश ही उड़ जाते हैं। उसी बीच वहाँ पे काकुसी आती है और वो मित्सुरी को कहती है आपकी स्वॉर्ड बन गई है, आप आके उसे देख लीजिए।
फिर मित्सुरी वहाँ से जाने लगती है, लेकिन जाने से पहले वो tanjiro को कहती है, tanjiro तुमने अपर रैंक 6 को हराया है, वो बहुत ही गर्व की बात है जिससे तुम बहुत ही ताकतवर हो चुके हो। जिसे सुनकर tanjiro भी उसे कहता है, अभी मुझे बहुत ही ट्रेनिंग करनी है जिससे मैं और ज़्यादा ताकतवर बनूं। उसके ये कहने के बाद मित्सुरी उसके पास आती है और उसके कान में कहती है, इस विलेज में एक सिगरेट सी जगह है जहाँ पे एक बहुत ही ताकतवर स्वॉर्ड है, अगर तुमने उसे ढूंढ लिया तो तुम muzan को भी हरा सकते हो। tanjiro भी ये बात सुन के बहुत ही एक्साइटेड हो जाता है और अगले दिन tanjiro एक्सरसाइज की करके खाना पीना के खा के उस विलेज के लिए निकल जाता है। वो उस वेपन को ढूंढने के लिए उस गांव में घूम रहा होता है, तभी उसे एक आवाज़ आती है। वो एक पेड़ के पास खड़े होकर देखता है तो उसे मिस्टर हाशिरा मिचुरो दिखाई देता है एंड मुचेरो उस आदमी से किसी तरह की चाबी मांग रहा होता है, पर वो आदमी उसे वो चाबी नहीं दे रहा होता है। तभी tanjiro उस आदमी के पीछे देखता है तो उसे कोई जाना पहचाना नजर आता है। वो उसे ध्यान से देखता है तो उसे पता चलता है कि ये आदमी वही है जो उसके सपने में आया था और tanjiro इसे पूरी तरह से पहचान लेता है। tanjiro उस बंदे से बात करने जा ही रहा होता है कि तभी एपिसोड 1 खत्म हो जाता है। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करके जाना।